Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ RICE COOKER में कुछ सिंपल सी रेसिपी जो डेली हम घर में बनाते हैं और इस सिंपल गैजेट में ही ये सारी रेसिपीज़ प्रिपेयर होने वाली हैं। तो चलिए देख लेते हैं किस तरह से हम RICE COOKER का मैक्सिमम यूज़ कर सकते हैं अपनी किचन में। आज की सारी ही रेसिपी मैं प्रिपेयर करने वाली हूँ Agaro electric rice cooker में, जिसका मॉडल है रीगल। इसमें eight in one cooking mode है, साथ ही इसमें प्रीसेट टाइमर है 24 आवर्स का, यानी कि आप 24 आवर्स के लिए इसे प्रीसेट करके रख सकते हैं। साथ ही इसमें कीप वार्म का फंक्शन है, जब आपका खाना बन जाए तो वो कीप वार्म मोड में चला जाता है और खाना काफ़ी देर तक गर्म रहता है। Agaro Regal rice cooker हमें वन ईयर की वारंटी के साथ में मिलता है। साथ ही इसकी कैपेसिटी थ्री लीटर की है। इसके साथ हमें कुछ एक्सेसरीज मिलती हैं। फर्स्ट है ये सूप लेडल, सेकंड है ये स्पैचुला जो राइस के लिए हमें काम आएगा। इसके बाद एक मेज़रिंग कप मिल जाता है जिससे आप मेज़र करके अपनी रेसिपी को एक्यूरेट बना सकते हैं। इसके साथ ही एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल है जिसमें सारे इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, जिसको फॉलो करके आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट इसके साथ हमें एक कॉर्ड मिल जाती है। RICE COOKER का यूज़ स्टीम करने के लिए भी किया जाता है, तो इसमें हमें एक स्टीमिंग बास्केट मिल जाती है जो स्टेनलेस स्टील की है और इसमें भी यहाँ पर मेजरिंग स्केल बना हुआ है। इसके साथ ही इसमें मिलता है हमें ये बाउल जिसमें सारी cooking होती है और ये सिरामिक कोटेड बाउल है और इसमें भी आप देख सकते हैं यहाँ पर मेज़रमेंट दिया हुआ है। सिरामिक कोटेड ये बाउल काफ़ी अच्छा है देखने में, तो इसमें आप कुक एंड सर्व दोनों ही कर सकते हैं। स्टीम बाउल जो इसके अंदर मिला है हमें वो इसके अंदर फिट हो जाता है, तो इसमें आप आराम से स्टीमिंग कर सकते हैं। RICE COOKER के इनर साइड अगर आप देखेंगे तो इस तरह से एक हॉट प्लेट मिल जाती है जिसके ऊपर आप इस सिरामिक कोटेड बाउल रखेंगे और उसमें cooking होती है। ऊपर आपको जो वेंट दिख रहा है वो एक स्टीम वेंट है जो रिमूवेबल है, उसे आप बहुत ही ईजिली निकाल कर क्लीन कर सकते हैं। तो अभी आपको मैं दिखाती हूँ किस तरह से इसको इसके अंदर फिट करना है। तो ये देखिए दोनों ही बाउल इसके अंदर आराम से फिट हो जाते हैं। इसका पावर 500 वॉट है, तो यहाँ पर ये कॉर्ड हम पहले इसका अटैच कर देते हैं, फिर इसमें cooking हम स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह का ये थ्री पिन है इसका, इसमें हम इसको इस तरह से अटैच कर देंगे और फिर इसको प्लग करेंगे। इसकी बैक साइड में आपको इस तरह का एक रिमूवेबल कंडेंस कलेक्टर मिल जाता है जिसमें स्टीम कलेक्ट होके जब कंडेंस हो जाती है तो उस वाटर फॉर्म में आ जाती है, तो वो यहाँ पे कलेक्ट होती है। और ये ऊपर से वेंट है जिसको आप इस तरह से रिमूव भी कर सकते हैं और इस तरह से इसको क्लीन करना काफ़ी ईजी हो जाता है। इसका जो लिड है वो प्रॉपरली लॉक हो जाता है, एक बार लॉक होने के बाद इससे स्टीम निकलती है।
फ्रंट पैनल अगर आप इसका देखते हैं तो यहाँ पर इस तरह से ये पैनल है जो डिजिटली और मैनुअली दोनों तरह से ही ऑपरेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने ये ऑन किया है बटन और इसमें राइस के काफ़ी सारे मोड हैं, short grain, long grain, brown rice के लिए इसमें प्रीसेट मेन्यू है, तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। जो जिस तरह का राइस आप बना रहे हैं उस तरह की सेटिंग आप कर सकते हैं। बाकी चीज़ों को आप मैनुअली भी इसमें एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्लस माइनस है, तो यहाँ पे आप टेम्परेचर, टाइम वगैरह कम ज़्यादा इस तरह से कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको इंस्ट्रक्शन मैनुअल में मिल जाएंगी। तो चलिए इसमें आप कुछ cooking करके देख लेते हैं। सबसे पहले हम इसमें दाल प्रिपेयर करेंगे। तो यहाँ पे मेजरिंग कप से ही मैंने डेढ़ कप दाल ली है, उसको अच्छे से वॉश कर लिया है और इसको सिरेमिक बाउल में लिया है। इसमें हम जितनी दाल ली है उसका डबल मैं पानी डाल रही हूँ। तो ये मैंने पानी इसमें ऐड कर दिया है। इसके बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा हल्दी डाल के और थोड़ा सा घी डाल के मैं इसको बॉईल करूँगी। तो ये मिक्स कर दिया है मैंने और इसके बाद इसको इस तरह से हम अंदर रख देंगे। लिड को इस तरह से लॉक कर देंगे। लॉक होने के बाद आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। यहाँ पर हमने दाल डाली है, बट दाल का इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, तो आप राइस का कोई भी ऑप्शन इसमें चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं ब्राउन राइस का ऑप्शन चूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये दाल थोड़े से मोटे साइज़ की अरहर की दाल है, तो वो आप देखकर इसमें एडजस्ट कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे जो मैं आपको दिखा रही हूँ, यहाँ पर आप डिले टाइमर भी सेट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि एक घंटे बाद आपका RICE COOKER ऑन हो तो उसके लिए आप उस हिसाब से यहाँ पे टाइम एडजस्ट कर सकते हैं। बट मैं इसको अभी ऑन किया है मैंने, तो इस तरह से ये सर्कल जो घूम रहा है, बस इस तरह से हमारी दाल ये बॉईल होना शुरू होगी। बट लंच टाइम में कई बार हमें सब्जी भी बनानी होती है साथ के साथ, तो अगर आप अपना टाइम बचाना चाहते हैं तो साथ के साथ आप सब्जी को भी हल्का सा बॉईल इसमें कर दें तो आपकी सब्जी भी क्विकली बन जाएगी। तो यहाँ पर दाल जस्ट मैंने रखी ही थी, जस्ट पानी गर्म ही हुआ है, तो ये सब्जी मैंने वॉश करके स्टीमर में लगा दी है और इस स्टीमर को हम सेट कर देंगे दाल के ऊपर, क्योंकि दाल कम क्वांटिटी में है, ऊपर काफ़ी सारा स्पेस है, तो यहाँ पर हमारा स्टीमर सेट हो जाएगा। तो ये सब्जी को एज इट इज़ इसमें हम रख देंगे, इसमें हमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। दाल के बॉईल होने पे स्टीम बनेगी और उसी से हमारी सब्जी भी कुक हो जाएगी। तो इस तरह से मैंने इसे लॉक कर दिया है। सेटिंग जो मैंने ऑलरेडी रखी थी वही मैंने रखी हुई है। टेन मिनट के बाद मैंने ओपन करके देखा तो टेन मिनट में हमारी सब्जी बहुत अच्छे से स्टीम हो चुकी है। तो इस टाइम हम सब्जी को निकाल लेंगे। मैंने इसमें कोई भी पानी नहीं बढ़ाया था स्टीमिंग के लिए। तो यहाँ पर दाल हमारी कुक हो चुकी है, बट इसमें पानी बिल्कुल नहीं है। तो थोड़ा सा पानी इसमें डाल के मैं इसको अगेन रख दूँगी पाँच दस मिनट के लिए। तो ये दाल भी हमारी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। दाल ऑलरेडी सॉफ्ट है, मैं आपको एक तोड़ के दिखा देती हूँ, बट इसमें पानी नहीं है। तो ग्रेवी के लिए मैं इसमें जितना पानी मुझे डालना है उतना पानी डाल के मैं इसको पाँच दस मिनट के लिए और रख दूँगी। और अब मैं आपको दिखा रही हूँ दाल। ये देखिए दाल का टेक्सचर कितना बढ़िया है। थोड़ा सा इसको मैश कर लेंगे और ये दाल हमारी बनकर रेडी है। जस्ट इसमें हमें तड़का लगाना है।
दाल में तड़का लगाने के लिए मैंने तड़का अलग से रेडी कर दिया था और अब इसको इसके ऊपर लगा देंगे और ये हमारी यमी सी तड़के वाली दाल क्विकली बनकर रेडी है। इसी पॉट में इस दाल को हम सर्व भी कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारी दाल रेडी हो गई है, सब्जी हमने स्टीम कर ली है तो उसको बनने में भी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। नेक्स्ट हम इसमें बनाएंगे राइस। तो राइस मैं यहाँ पे स्टीम करके बना रही हूँ, जो कि लो कार्ब राइस होते हैं, यानी कि जितना भी स्टार्च है वो सारा नीचे रह जाएगा, जस्ट राइस हमारे स्टीम होकर रेडी होंगे। तो यहाँ पर नीचे मैंने सिरामिक पॉट लगाया है, उसके ऊपर स्टीमर लगाया है और उसके ऊपर मैंने राइस डाल दिए हैं। तो जितना मैंने राइस लिया था उसका दो गुना मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पानी आधे से ज़्यादा तो नीचे चला गया है, जो कि हमारे सिरामिक पॉट में है, और ऊपर पानी हल्का सा इस चावल के ऊपर दिख रहा है, तो उसको इस तरह से हम लेबल कर देंगे। और इसके बाद ये सिरामिक पॉट हमारा जाएगा RICE COOKER के अंदर, उसको हम लॉक कर देंगे। तो यहाँ पर अब हमें बस जस्ट ऑन करना है और राइस वाला ऑप्शन चूज़ करना है। तो यहाँ पर राइस वाला ऑप्शन मैंने चूज़ कर लिया है और इसमें बहुत ही अच्छे स्टीम राइस बनकर रेडी हुए थे। ये आप देख सकते हैं कितने बढ़िया हैं, खिले खिले, और ये राइस बिल्कुल भी स्टिकी नहीं बनते हैं, एकदम खिले खिले बनेंगे। और अभी मैं आपको दिखाती हूँ उसके नीचे जो भी एक्स्ट्रा वाटर है वो आपको सिरेमिक पॉट में मिलेगा, ये देखिए। और ये सारा स्टार्च के साथ जो पानी है ये हमारा अलग निकल जाता है। जैसे हम नॉर्मली चावल बनाते हैं तो चावल का पानी अलग निकाल कर फेंकते हैं, वो आपको करने की ज़रूरत नहीं है, वो चीज़ यहाँ पे खुद ब खुद हो गई है। और ये राइस देखिए कितने बढ़िया खिले खिले हैं और अच्छे से गले हुए हैं। लंच टाइम पे हमें नेक्स्ट चीज़ की ज़रूरत पड़ती है दही की। तो दही की प्रिपरेशन मैंने रात में की थी। तो रात में दही जमाने के लिए मैंने फ्रिज का ही ठंडा दूध लिया है और उसमें मैंने दही थोड़ा सा डाल दिया है, जामुन जो हम यूज़ करते हैं उसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसको मैंने ठंडा लिया है तो इसके लिए मुझे RICE COOKER को इस तरह से स्विच ऑन करना पड़ेगा। उसके बाद इसमें मैंने जो कर्ड सेट करने रखी है वो उसके अंदर रख दूँगी और उसको हम कीप वार्म मोड में पाँच से दस मिनट के लिए रखेंगे ताकि दूध का हल्का सा टेम्परेचर आ जाए, यानी कि वो हल्का सा ल्यूक वार्म हो जाए। उसके बाद आप स्विच ऑफ कर दीजिए, लॉक रहने दीजिए और मॉर्निंग में जब आप देखेंगे तो आपकी जो दही है वो बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगी। नेक्स्ट मॉर्निंग मैं आपको खोल कर दिखा रही हूँ, ये देखिए दही बहुत ही अच्छे से सेट हो गई है। अभी इसे आप फ्रिज में रखेंगे एज it is, उसके बाद इसको देखेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाती है। बट मैं आपको दिखाने के लिए अभी डायरेक्टली आपको दिखा रही हूँ कि हमारी दही किस तरह से सेट हुई है। तो ये देखिए दही बहुत ही अच्छी सेट हुई है, जिस तरह से कर्ड मेकर में होती है बिल्कुल उसी तरह से आप इसमें दही को सेट कर सकते हैं। इंडियन थाली मीठे के बिना पूरी नहीं होती है, तो सावन का महीना चल रहा है तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ RICE COOKER में खीर। तो खीर बनाने के लिए मैंने सिरामिक पॉट रखा है, इसमें डाला है घी। घी जैसे ही गर्म हुआ इसमें मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं, इन्हें भी हल्का सा सेक लेंगे, बट इसको हम लिड कवर करके ही भुनने देंगे और एक दो मिनट के लिए ही जस्ट मैंने कवर किया था, उसके बाद ओपन किया है। इसके बाद मैंने यहाँ पर ये भीगे हुए राइस में ऐड कर दिए हैं। तो यहाँ पर मैं गोविंदो भोग राइस यूज़ कर रही हूँ, उनको भी हल्का सा चला लेंगे और अगेन इसको लिड से कवर करके एक से दो मिनट के लिए मैं ऐसे ही छोड़ दूँगी।
थोड़ी ही देर में ये काफ़ी अच्छे से भुन जाते हैं। तो उसके बाद राइस हमारे भुन चुके हैं, थोड़ा सा हम ओपन रख कर भी इसको हिला लेंगे। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे शुगर। शुगर के साथ भी हम इसको थोड़ा सा अच्छे से भून लेंगे ताकि ये राइस हमारे कैरमलाइज हो जाएं। ये राइस हमारे डन हो चुके हैं। इसमें अब हम ऐड करेंगे मिल्क। यहाँ पर आप देख सकते हैं राइस और सारे जो ड्राई फ्रूट हैं बहुत ही अच्छी एक खुशबू आ जाती है इस टाइम पे। इसके बाद मैंने एक बड़ा कप भर के इसमें मिल्क ऐड किया है। मिल्क आप बीच में और भी ऐड कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग में मैंने जस्ट एक कप मिल्क डाल के इसको क्लोज़ किया है और इस टाइम पे यहाँ पे राइस को कुक करेंगे पहले। तो यहाँ पे राइस के लिए मैंने मोड चूज़ किया है ब्राउन राइस का। तो ये 40 मिनट में राइस में कुक हो जाएंगे। 40 मिनट में खीर बनकर रेडी हो जाती है। बट आपको इनकेस लगता है कि इसमें टाइम आपको ज़्यादा लेना है या मिल्क एक्स्ट्रा ऐड करके बनाना है तो आप इसमें पॉरेज वाला ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हैं। इससे खीर बहुत अच्छी बनती है। तो डेढ़ घंटे में लगभग खीर बनकर आपकी रेडी हो जाएगी। लास्ट के फाइव मिनट हैं और मैं आपको दिखाती हूँ खीर कैसी बनी है। तो आप देख सकते हैं जितना भी घी था वो सारा ऊपर आ गया है। राइस बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, बहुत अच्छे से गल गए इनफैक्ट। तो अगर आपको गर्म खीर पसंद है तो आप उसको एज it is छोड़ सकते हैं कीप वार्म मोड पर, या फिर आप इसको ट्रांसफ़र कर लें दूसरे बर्तन में। और यहाँ पर मैंने ये दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर ली है खीर। और मैं आपको बर्तन दिखाती हूँ, जो खीर वाला बर्तन है वो जनरली बहुत ज़्यादा जल जाता है जब हम बनाते हैं, बट इसमें आपको बर्तन एकदम क्लीन मिलेगा। आप चाहे तो इसी में सर्व भी कर सकते हैं। तो देखा आपने, इसमें दाल चावल या कुछ मीठा आप बनाना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें बना सकते हैं, कर्ड सेट कर सकते हैं, साथ ही पुडिंग वगैरह भी इसमें बनाई जा सकती है। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। प्रोडक्ट रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप वहाँ से चेक ज़रूर कीजिएगा। तो आज का वीडियो यहीं पर बाइंड अप करती हूँ और मैं आपसे मिलती हूँ किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.